हेलो स्टूडेंट्स, बेटा जो अपने पिछली क्लास थी उसमें हमने काफ़ी टॉपिक पढ़ लिए, विद्युत फ्लक्स तक का भी हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया था पूरी तरह से। एक नेक्स्ट टॉपिक और करते हैं हम लोग। ये टॉपिक ठीक है ना, आपके स्कूलिंग लेवल में भी है अच्छे तरीके से, और ये शायद मेरे पक्का ध्यान नहीं है कि ये टॉपिक आपके पहले चैप्टर का है दूसरे का है, ठीक है, इन दोनों में से किसी एक चैप्टर का है। तो स्कूलिंग लेवल पर दिया हुआ क्वेश्चन के रूप में, ठीक है, हेडिंग लगेगा ये क्वेश्चन, ये आपको स्कूल की जो बुक है उसमें क्वेश्चन के रूप में दिया हुआ है। तो क्वेश्चन क्या आपका कि एक आर कैपिटल आर त्रिज्या की एक वलय है, कैपिटल आर त्रिज्या की एक वलय है, और उस वलय को हमने आवेश दिया है, और जो आवेश हमने दिया वो उस वलय पर समान रूप से फैल गया है, ठीक है ना। चलो पहले मैं इस टॉपिक को कराने से पहले आवेश के वितरण के बारे में बताता हूँ बेटा, है ना, थोड़ा सा इस टॉपिक को बाद में कराते हैं। तो अगला टॉपिक है आपका सतत आवेश वितरण। अगला टॉपिक क्या आपका? सतत आवेश वितरण, ठीक है। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ऐसा कुछ इस पर कोई क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, बट आपको पता होना चाहिए कि आवेश का वितरण सतत रूप से कितने प्रकार से होता है। तो बेटा सतत रूप से किसी पिंड पर आवेश का वितरण तीन प्रकार से होता है। एक होता है आपका रैखिक आवेश वितरण, सतत रूप से किसी पिंड पर आवेश का वितरण तीन प्रकार से होता है। पहला कौन सा आपका? रैखिक आवेश वितरण। सेकंड है बेटा आपका पृष्ठीय आवेश वितरण, और थर्ड है बेटा आपका आयतन आवेश वितरण। इस तरह की थोड़ी चर्चा शायद मैंने इलेवेंथ क्लास में की थी द्रव्यमान वितरण पर, आयतन आवेश वितरण, ठीक है जी। तो रैखिक आवेश वितरण, रेखीय आवेश वितरण बोलते हैं। रैखिक आवेश वितरण बेटा क्या है कि अगर मैं इसको डिफाइन करूं रैखिक आवेश वितरण, तो रैखिक आवेश वितरण क्या है? यदि आवेश ऐसी वस्तु को दिया जाए जिसका मुख्य क्राइटेरिया लंबाई है, मतलब जैसे आपको पता है कि हर वस्तु के अंदर लंबाई, चौड़ाई और मोटाई तीन चीज होती है, बट लंबाई की तुलना में मोटाई और चौड़ाई जिसे आप कह सकते हो वो नगण्य है। जैसे आपका तार हो गया, मतलब ये पतला सा जैसे तार है, तो इस तार के पास चौड़ाई और मोटाई जो भी है वो नगण्य है किसकी तुलना में, इसकी लंबाई की तुलना में। तो अगर मैं इस तार को आवेश दूँगा तो बेटा आवेश क्या होगा, इस तार की लंबाई के अनुदिश। आवेश इस तार की लंबाई के अनुदिश एक समान रूप से फैल जाएगा, ठीक है। यदि मैं आवेश इस तार को दूँगा तो क्या होगा, आवेश इस तार की लंबाई के अनुदिश एक समान रूप से इस तार पर फैल जाएगा। तो इस प्रकार के आवेश वितरण को बोलते हैं कौन सा आवेश वितरण बेटा, रैखिक आवेश वितरण। तो रैखिक आवेश वितरण क्या है, जब आवेश किसी ऐसी वस्तु को दिया जाए कि आवेश उस वस्तु की लंबाई के अनुदिश समान रूप से क्या हो रहा हो, वितरित हो रहा हो, या ऐसे कहो जब आवेश किसी तार को दिया जाता है तो आवेश उस तार की लंबाई के अनुदिश समान रूप से फैल जाता है, उसे रैखिक आवेश वितरण कहते हैं। अब इस प्रकार जब किसी बड़ी वस्तु पर आवेश समान रूप से बेटा फैलता है तो वहाँ पर क्या होता है कि हमें ना क्वेश्चन के अंदर आवेश की मात्रा नहीं दी होती, ठीक है। हमें अब जैसे आवेश इस बड़ी वस्तु को दिया गया है, तो जब आवेश किसी पॉइंट वस्तु को दिया गया जब तो हमें कहा जाता है कि इस पॉइंट पर आवेश है क्यू, जब तो इसे आवेश का हमें मान दिया होता है। बट जब आवेश किसी बड़ी वस्तु को दिया जाता है और उस बड़ी वस्तु पर आवेश का वितरण सतत रूप से होता है, मतलब कंटिन्यूअस होता है, सब जगह एक समान होता है, तो उसके लिए हमें आवेश की मात्रा न बताकर उसकी इकाई लंबाई या इकाई क्षेत्रफल या इकाई आयतन पर आवेश का मान बताया जाता है। तो ऐसे ही अगर मेरे से कहा जाए तो जैसे मैंने आवेश इस तार को दिया, तो जब आवेश मैं इस तार को दूँगा तो आवेश का जो वितरण है इस तार की लंबाई के अनुदिश इस, इस तार पर कुल आवेश ने बता कि हमसे क्या कहा जाएगा कि इस तार की इकाई लंबाई पर इतना आवेश है। तो इस तार की, लिख देता हूं, तार की इकाई लंबाई पर आवेश का जो मान होता है, आवेश के मान को क्या बोलते हैं, रैखिक आवेश घनत्व, रेखीय आवेश घनत्व, रेखीय आवेश घनत्व, इंग्लिश में बोलते हैं लीनियर चार्ज डेंसिटी, रैखिक आवेश घनत्व कहते हैं। जैसे अगर ध्यान हो थोड़ा बहुत तो स्कूलिंग लेवल पर थोड़ा बहुत द्रव्यमान वाले चैप्टर में जो आपका वो था सेंटर ऑफ मास वाले चैप्टर में मैंने डिस्कशन किया होगा, रैखिक आवेश घनत्व कहते हैं द्रव्य, ठीक है। अब बेटा जो रैखिक आवेश घनत्व है इसके लिए हम जो सिंबल लेते हैं इसे लैम्बडा से व्यक्त किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। ठीक है, लैम्बडा से व्यक्त करेंगे। अब लैम्बडा क्या है आपका? रैखिक आवेश घनत्व लैम्बडा क्या है? रैखिक आवेश लैम्बडा होता है बेटा आवेश बटे लंबाई। अगर मान लीजिए इसकी कुल लंबाई, इस पर कुल आवेश क्यू है, जैसे स्मॉल क्यू मान लीजिए, और इसकी कुल लंबाई एल है, तो रैखिक आवेश घनत्व क्या हुआ? क्यू बटे एल। या अगर मैं इसका एक जरा सा पोर्शन ले लूं और इस जरा से पोर्शन की लंबाई डीएल है और इस जरा से पोर्शन पर आवेश डी क्यू है, तो लैम्बडा बराबर डी क्यू बटे डी एल कहो या ये कहो, एक ही बात है। तो हमें जब भी ऐसी कोई वस्तु आएगी, मतलब तार वाली वस्तु आएगी तो या कोई बड़ी वस्तु आएगी, तो उस पर अगर आवेश का वितरण लंबाई के अनुदिश है तो उसके लिए ये बोला जाएगा कि इसका रैखिक आवेश घनत्व लैम्बडा कूलाम पर मीटर है। लैम्बडा कूलाम मतलब एक मीटर लंबाई पर इतना आवेश है। इस तरीके से आपको, आपको रैखिक आवेश घनत्व दिया हुआ होगा। ठीक है, तो रैखिक आवेश घनत्व क्या बेटा? लैम्बडा आवेश बटे लंबाई, या ठीक है जरा सा आवेश बटे जरा सी लंबाई का, या बड़ा आवेश बटे बड़ी लंबाई का, बट ये वैल्यू चाहे छोटे के लिए निकालो चाहे बड़े के लिए निकालो, सबके लिए क्या होगी? कांस्टेंट होगी। तो लैम्बडा आपका हो गया आवेश घनत्व। ठीक है, दूसरा बेटा आपका पृष्ठीय आवेश वितरण। पृष्ठीय आवेश वितरण क्या है कि जब आवेश, जैसे आप नाम देख रहे हो, जब आवेश किसी पृष्ठ को दिया जाए तो आवेश उस पृष्ठ पर क्या होगा? समान रूप से फैल जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं कोई पृष्ठ ले लेता हूं, ये कोई पृष्ठ है, अब आवेश इस पृष्ठ को मैंने दिया तो आवेश क्या होगा? इस पृष्ठ के क्षेत्रफल पर समान रूप से फैल जाएगा, क्योंकि इसके पास लंबाई है, चौड़ाई है, मोटाई नगण्य है। तो अब आवेश का वितरण किसके अनुसार होगा? क्षेत्रफल के अनुसार होगा। तो जब आवेश किसी पिंड के पृष्ठ पर समान रूप से फैलेगा तो उस आवेश वितरण को हम बेटा क्या बोलते हैं? क्या बोलेंगे? पृष्ठीय आवेश वितरण। तो यह वो कौन सा आवेश वितरण है? पृष्ठीय आवेश वितरण है। अब ऐसे ही जैसे यहां पर हमने रैखिक आवेश घनत्व परिभाषित किया रैखिक आवेश वितरण के लिए, ऐसे बेटा पृष्ठीय आवेश वितरण के लिए कौन सा घनत्व यूज करेंगे हम? क्योंकि हमें जो क्वेश्चन में दिया जाएगा, जिसमें मैंने बताया आपको कि क्वेश्चन में हमें इस पिंड पर कुल आवेश न देकर जिसके अनुसार यह वितरित हो रहा उसके अनुसार आवेश की वैल्यू बताई जाएगी। अगर आवेश का वितरण किसके अनुसार हो रहा है बेटा? क्षेत्रफल के अनुसार हो रहा है, तो हमें यहां पर क्या दिया जाएगा? यहां पर हमें इकाई क्षेत्रफल पर आवेश का मान बताया जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए जो टर्म होगी वो कौन सी होगी? पृष्ठीय आवेश घनत्व। तो पृष्ठीय आवेश घनत्व क्या होगा? अगर मैं कह रहा हूं कि इस पर कुल आवेश क्यू है और इस पृष्ठ का कुल क्षेत्रफल एस है, तो पृष्ठीय आवेश घनत्व क्या होगा बेटा?
पिंड, इस पिंड के एकांक क्षेत्रफल पर आवेश का जो मान होगा या इकाई क्षेत्रफल पर जो आवेश का मान होगा, वह आवेश का मान क्या कहलाएगा आपका? पृष्ठीय आवेश घनत्व। तो पृष्ठीय आवेश घनत्व को हम किस दर्शाते हैं? सिग्मा से। तो सिग्मा क्या होगा बेटा आपका? आवेश बटे क्षेत्रफल, मतलब क्यू डिवाइड बाई एस। ठीक है, तो पृष्ठीय आवेश घनत्व क्या आपका? सिग्मा क्या है? पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा है आपका क्यू डिवाइड बाई एस, आवेश बटे क्षेत्रफल। ये क्या कहलाएगा आपका? पृष्ठीय आवेश घनत्व। पृष्ठीय आवेश घनत्व क्या है? आवेश बटे क्षेत्रफल। और रैखिक आवेश घनत्व क्या? आवेश बटे लंबाई। ठीक है, अगर मान लीजिए मैं इसमें जरा सा पोर्शन कट करता हूं, ठीक है, ये मैंने जरा सा पोर्शन कट किया और इस जरा से पोर्शन का क्षेत्रफल कितना? डीएस, और इस जरा से पोर्शन पर आवेश कितना? डीक्यू। ठीक है, इस जरा से पोर्शन का क्षेत्रफल है डीएस, इस जरा से पोर्शन पर आवेश है डीक्यू। तो पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा क्या होगा अब आपका? आवेश डीक्यू डिवाइड बाई डीएस। ठीक है, पृष्ठीय आवेश घनत्व सिग्मा क्या होगा? D Q divide by DS. तो इस तरीके से आपका पृष्ठीय आवेश घनत्व परिभाषित होगा। क्लियर? तीसरा होता है बेटा आयतन आवेश वितरण। आयतन आवेश वितरण क्या है? जब आवेश किसी पिंड के आयतन में एक समान रूप से फैल रहा है, जब आवेश किसी पिंड के आयतन में एक समान रूप से फैल रहा है तो उस आवेश वितरण को क्या बोलेंगे बेटा हम? आयतन आवेश वितरण। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए एक गोला है, ठीक है, थ्री डायमेंशनल है, वो जो बोर्ड में दिखेगा नहीं, बट ये क्या गोला, अगर मैं इस गोले को आवेश देता हूं और आवेश इस गोले के संपूर्ण आयतन में समान रूप से वितरित हो जाता है, तो बेटा ये आवेश वितरण क्या कहलाएगा आपका? ये आवेश वितरण क्या कहलाएगा आपका? आयतन आवेश घनत्व। क्या कहलाएगा आपका? आयतन आवेश घनत्व। इस आयतन आवेश घनत्व को हम किससे प्रदर्शित करेंगे? रो से। तो रो इक्वल टू क्या होगा? आवेश बटे आयतन, मतलब क्यू डिवाइड बाई we. ठीक है, आयतन आवेश घनत्व क्या होगा? आवेश बटे आयतन। आवेश कितना आपका? क्यू, और आयतन कितना? वी। अगर इसका क्यू आवेश दिया गया, वी इसका कुल आयतन है, तो आयतन आवेश घनत्व होगा क्यू बटे वी। ठीक है, जिसे हम किसे दर्शाते हैं? रो से। या फिर अगर मैं इसका मान लीजिए कुछ क्षेत्रफल कट कर लेता हूँ, जैसे मान लीजिए मैंने ये जरा सा इतना आयतन इसका कट कर लिया, और इस जरा से इस जरा से टुकड़े का आयतन कितना? डीवी, और इस पर जरा सा आवेश कितना? डीक्यू। तो इसका आयतन आवेश घनत्व क्या होगा? रो इक्वल टू क्या होगा? D Q divide by dV. तो ये कहलाएगा आपका आयतन आवेश घनत्व rho equal to D Q by dV.
क्लियर? तो बेटा यहाँ पर मैंने आपको सतत आवेश वितरण का डिस्कशन करें। सतत आवेश वितरण का मतलब है जब आवेश किसी बड़ी वस्तु को दिया गया है तो बड़ी वस्तु पर आवेश का वितरण तीन प्रकार से होता है। लंबाई के अनुसार होता है रैखिक, क्षेत्रफल के अनुसार होता है पृष्ठीय और आयतन के अनुसार होता है आयतन आवेश वितरण। ठीक है, इसके लिए जो आवेश हमें क्वेश्चन में आवेश का मान देगा, अगर आवेश का वितरण लंबाई के अनुसार हो रहा तो वहां पर टर्म दी जाएगी कौन सी, रैखिक आवेश घनत्व लैम्बडा, जिसे हम बोलते हैं आवेश बटे लंबाई। इस केस में हमें आवेश की जो वैल्यू दी जाएगी वो दी जाएगी पृष्ठीय आवेश घनत्व के अनुसार, जिसे हम बोल सिग्मा से व्यक्त करते हैं, sigma equal to D Q by D S, आवेश बटे क्षेत्रफल। और इस केस में हमें आवेश की वैल्यू, जब आवेश किसी आयतन में संपूर्ण रूप समान रूप से फैल रहा है तो हमें आवेश की वैल्यू किसके अनुसार दी जाएगी, क्यू बटे वी, मतलब आवेश बटे आयतन। ठीक है, आयतन आवेश घनत्व कहते हैं। तो बेटा यहां तक कि ये सभी चीजें आप नोट कीजिए, नोट करें ये सारी चीजें। हाँ जी, तो आपने सब चीजें नोट कर ली होंगी। चलो अब अपने हम नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं, जिसका मैं डिस्कशन कर रहा था उसी पर डिस्कस करते हैं। तो अपना जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आवेशित वलय, मतलब रिंग, ठीक है, के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो बेटा आपको, ठीक है, ये आपकी बुक में क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है, पहले मैंने बोल दिया ये टॉपिक। आपका अगला क्वेश्चन है आवेशित वलय या रिंग के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो देखते हैं इसका डेरिवेशन हम देखते हैं। बेटा ये आपकी एक रिंग है, ठीक है, ये रिंग है। अब इस रिंग को हमने आवेश दिया, जब मैं इस रिंग को आवेश दूँगा तो ये आवेश इस रिंग की पूरी लंबाई पर एक समान रूप से फैल जाएगा। तो यहाँ पर जो आवेश का वितरण है वो किसके अनुसार है? लंबाई के अनुसार। तो मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर जो कुल आवेश रिंग को दिया गया वो आपका क्यू है, ये इस रिंग का केंद्र है और इसकी त्रिज्या कैपिटल आर है। ठीक है, तो अगर मेरे से चलो इस क्वेश्चन में तो मैंने आपको क्यू आवेश कुल दिया हुआ, ठीक है, आपको दिया हुआ है कि एक वलय है जिसकी त्रिज्या कैपिटल आर है और इस वलय को क्यू आवेश दिया गया है। अगर कोई अब मेरे से कहे कि इस, क्योंकि यहाँ पर आवेश का वितरण सतत है, बड़ी वस्तु को है और लंबाई के अनुसार है, तो इसका अगर मैं रैखिक आवेश घनत्व बताना चाहूँ तो रैखिक आवेश घनत्व लैम्बडा क्या होगा बेटा? क्या होता है आवेश घनत्व? रैखिक आवेश घनत्व लैम्बडा, आवेश बटे लंबाई। तो आवेश कितना है यहाँ पर? क्यू, और लंबाई कितनी है इसकी? पूरी परिधि की लंबाई के अनुसार है, तो इसकी परिधि की लंबाई कितनी होगी? टू पाई are. तो लैम्बडा इक्वल टू क्या हो गया आपका? Q upon two pi R. Clear? अब मुझे इसके अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। बेटा एक चीज थोड़ी ये आपको फील करनी पड़ेगी क्योंकि ये थ्री डायमेंशनल डायग्राम है। तो ये देखो इस तरीके से समझो कि ये रिंग ऐसे है ना, अब ये रिंग ऐसे हैं तो इसको बोर्ड पे तो रिप्रेजेंट मैं नहीं कर सकता क्योंकि ये तो थ्री डी हो गई, ये वाला डायग्राम तो इस तरह का। तो ये रिंग इस तरीके से है, तो जब ये इस तरीके से है तो जो ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन क्या होगी? इस रिंग के अक्ष, ठीक है, कि इस तरीके से रिंग है, जैसे मेरे हाथ ही ये रिंग हो गया इस तरीके से, और ये वाली लाइन क्या होगी? अक्ष, ठीक है। तो ये मैं दिखा नहीं सकता, ये आप इमेजिनेशन आपको करनी होगी कि ये रिंग इस तरीके से रखी हुई है ना, बोर्ड पर इस तरीके से ऐसे रखी हुई है, क्लियर, इस तरीके से ये रिंग रखी हुई है, तो ये इसका अक्ष हो गया, ठीक है। इसे केंद्र से आने वाली ये लाइन क्या हो गई? इसकी अक्ष हो गई। अब इसके अक्ष पर कोई बिंदु P है, मान लीजिए x दूरी पर, इसके अक्ष पर x दूरी पर कोई बिंदु P है और इस बिंदु P पर आपसे कहा गया कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी। तो बेटा आप कैसे करेंगे सॉल्व? अब आप कहेंगे कि सर हमारे पास विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने का एक फॉर्मूला है, हमने पढ़ा E equal to K Q upon R square.
बट ये फॉर्मूला केवल तब ही मान्य है जब क्यू कैसा, जब क्यू ऐसी वस्तु को दिया गया हो जिसका आकार बिंदु के समान हो, ठीक है ना। तो हम डायरेक्ट इस वलय के कारण इस के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल नहीं सकते, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने का जो हमारे पास केवल एक ही फॉर्मूला है, K Q upon R square, और this formula is applied only when charge is given to a body, मतलब पॉइंट साइज बॉडी, ठीक है, पॉइंट साइज बॉडी। जब किसी बिंदु के समान वस्तु को आवेश दिया गया है तभी ये फॉर्मूला क्या होगा आपका, मान्य होगा, अन्यथा ये फॉर्मूला मान्य ही नहीं होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो मुझे इस वलय को जरा जरा से छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ना पड़ेगा और हर पॉइंट के कारण इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी पड़ेगी और उनका मुझे सदिश योग करना पड़ेगा, क्योंकि विद्युत क्षेत्र सदिश राशि है। तो अब मैं यही करूंगा। तो बेटा मैंने क्या किया, इसके व्यास के व्यास पर, इसके व्यास वाले जो सिरे है, व्यास के अभिमुख, जैसे आप देख रहे हो व्यास के अभिमुख एक सिरा ये है, ठीक है, जरा सा आपको डायग्राम में क्लियर हो रहा होगा, एक जरा सा टुकड़ा ये ले लिया व्यास के अभिमुख, ठीक है। अब इसके कारण अगर मैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखूं तो इसके कारण बेटा विद्युत क्षेत्र तीव्रता क्या होगी, मैंने इनको मिला दिया। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है बेटा, आवेश और बिंदु को मिलाने वाली लाइन के अनुदिश, और किधर होगी, बाहर की ओर होगी पॉजिटिव आवेश कारण, इधर की ओर होगी। और ये विद्युत क्षेत्र जरासी आवेश कारण है, तो बेटा विद्युत क्षेत्र तीव्रता भी जरासी होगी, जिसे मैं नाम दिया डीई, क्लियर। और ये वाला एंगल मैंने कहा, ये वाला एंगल कितना मान लीजिए, थीटा। अब मैंने इस डी, अब क्योंकि विद्युत क्षेत्र जब भी मैं इसका इंटीग्रेशन करूंगा तो अब मुझे बता कि अगर मुझे पूरे वाले कान रिंग निकालनी है तो एक मुझे बता कि एक तरीका तो क्या है कि हर सभी को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ के सभी का योग करो, और या फिर सतत वस्तु के लिए क्या होता है कि इंटीग्रेशन करो। अब इंटीग्रेशन वाला जो फॉर्मूला है वो केवल तब लगेगा पूरी के लिए जब डायरेक्शन सबके लिए एक जैसी हो। देखो बेटा अगर ये टुकड़ा मैं यहां पे लेता हूं, जिस मान लीजिए मैं ये टुकड़ा, अगर ये छोटा सा टुकड़ा मैं इस, इस जगह कट करता, ठीक है, तो अगर ये जरा सा टुकड़ा मैं इस जगह कट करूं तो इसके कारण इस पॉइंट पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा होगी वो इधर होगी। बोलो होगी नहीं होगी? तो इसका मतलब अलग अलग जगह अगर मैं टुकड़ा लेता हूं तो अलग अलग जगह टुकड़े लेने पर क्या होगी, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा अलग अलग होगी। और जब दिशा अलग अलग होती है ना तो बेटा इंटीग्रेशन वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं होता डायरेक्ट, ठीक है ना। डायरेक्ट इंटीग्रेशन वाला फॉर्मूला अप्लाई कब होता है, जब हर छोटे टुकड़े के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सब जगह एक समान हो, दिशा एक जैसी हो सबके लिए, हर टुकड़े के लिए दिशा एक जैसी होती तो फॉर्मूला वैलिड होता। बट यहाँ पे तो हर टुकड़े के लिए क्या होगी, इस बिंदु पी पर डीई की दिशा क्या होगी, अलग अलग होगी। तो इसलिए मैं मुझे क्या करना पड़ेगा, इस विद्युत क्षेत्र डीई को घटकों में तोड़ना पड़ेगा। तो इस डीई को अगर मैं घटकों में तोड़ू तो अगर ये एंगल थीटा है तो ये भी क्या हो गया आपका थीटा। तो इस डीई का इधर घटक कितना आ गया डीई, जिसके साथ एंगल होता है उधर कौन सा घटक होता है, कॉस थीटा। और इस वाली डीई का इसके अनु इसके अनुसार घटक क्या हो गया डीई साइन थीटा। तो अभी मैं इसको मिटा देता हूं, तो ये आपको क्लियर हो गया कि भाई इस डीई के कारण, अगर जरा से टुकड़े के कारण अगर मैं, ठीक है, विद्युत क्षेत्र तीव्रता इधर है, अगर मुझे जरा, पहले तो मैं क्या करूंगा आपको पता कि बड़ी वस्तु के लिए हम कैसे सॉल्व करते हैं, पहले हम जरा के कारण निकालते हैं, छोटी सी वस्तु का निकालते हैं, फिर इंटीग्रेशन करके पूरे कारण निकाल लेते हैं। बट इंटीग्रेशन करके पूरे कारण केवल तभी निकलेगा जब दिशा सभी के टुकड़ों के लिए क्या हो, एक जैसी हो। बट यहां पर वो चीज मान्य नहीं हो रही है, क्योंकि यहां पर दिशा सभी के लिए क्या एक जैसी नहीं है, इसके लिए अलग, इसके लिए अलग, हर छोटे से टुकड़े के लिए अलग अलग होगी। बोलो होगी नहीं होगी? तो इसलिए डायरेक्ट मैं इंटीग्रेशन नहीं करूंगा, तो मैं क्या करूंगा, इस जब दिशा अलग अलग होती है हर टुकड़े के लिए तो मैं इस डीई को घटकों में तोड़ दूंगा, क्योंकि इनका जो दिशा होगी, ठीक है, तो एक्स, तो इसको मैंने एक्स और वाई अक्ष के अनुसार घटकों में तोड़ दिया। तो अब क्योंकि सभी कारण एक्स अक्ष, वही हर टुकड़े के कारण विद्युत क्षेत्र दो ही दिशा में होगा, एक तो इस लाइन के अनुसार एक लाइन के लंबवत। तो अब मेरा तरीका क्या होगा कि या तो मैं ऐसा करूँ कि इंटीग्रेशन ऑफ डी कॉस निकालूं अलग से और इंटीग्रेशन ऑफ डी साइन निकालूं अलग से, और दोनों को जोड़ के सॉल्व कर दूं। अब ऐसे करने से हो जाएगा ये, बट इस तरीके से करने से क्या होगा, डिफिकल्ट होगा थोड़ा सा। अब मैंने, अगर मैं जरा ध्यान से देखूं तो मैंने क्या देखा कि अगर मैं व्यास के अभिमुख एक दूसरा अल्पांश और ले लेता हूं ऐसा, तो बेटा अगर मैं इसके व्यास के अभिमुख एक दूसरा अल्पांश और ले लेता हूं, और अगर मैं अब इस छोटे से अल्पांश के कारण इस बिंदु पी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता निकालूं, तो ये भी क्या होगी, डीई होगी। और डीई की वैल्यू कितनी होगी, देखो इस वाले कान देखते हैं, ये दूरी एक्स है, ये दूरी आर है, तो ये, तो ये आर बराबर क्या होगा, ये आपकी under root R square plus X square. ऐसे इसके लिए देखते हैं, ये एक्स है, ये आर है, तो ये वाली दूरी क्या हो जाएगी, R equal to under root R square plus X square. तो अगर मैं इस जरा से टुकड़े के कारण, इस जरा से अल्पांश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता डीई निकालता हूं, तो जरा से अल्पांश के कारण विद्युत क्षेत्र तीव्रता क्या होगी बेटा? डीई क्या होगी आपकी, क्या होती है formula? K D Q K Q upon R square. तो K D Q upon R square, और आर कितना आपका, ये स्मॉल are ये रहा, जिसकी वैल्यू कितनी है ये वाली। तो जब मैं इसका स्क्वायर करूंगा, इस आर स्क्वायर करूंगा तो अंडर रूट का स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, R square plus X square. ये आपका डीई आया किसके कारण, जरा कारण। तो अगर मैं इसका कॉस घटक लूं तो क्या आएगा, डीई कॉस थीटा, और साइन घटक लूं तो डीई साइन थीटा, फिर इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि अब देखो मैंने व्यास के अभिमुख दो अल्पांश लिए, एक ये और एक ये, तो इसे कारण विद्युत क्षेत्र डीई और इसे कारण विद्युत क्षेत्र डीई, क्योंकि जितना आवेश इस जरा से टुकड़े पर है उतना ही आवेश इस पर है। जो दूरी इसकी इस पॉइंट से वही दूरी इससे इस पॉइंट से, तो ये जितना थीटा ये होगा उतना ही थीटा ये होगा। तो कहने का मतलब क्या है कि जो जितना विद्युत क्षेत्र ये उतना विद्युत क्षेत्र ये। तो अगर मैं इसी तरीके से अगर ये थीटा तो ये भी क्या आपका थीटा होगा। और अब मैं जैसे मैंने इस डीई को घटकों में तोड़ा, यदि उसी तरीके से मैं इस डीई को भी घटकों में तोड़ू तो बेटा इसके भी दो घटक आएंगे, एक इस एक्स अक्ष के अनुदिश और एक अक्ष के लंबवत। तो इस अक्ष के अनुदिश जो घटक होगा वो कितना होगा इसका, डीई, इधर लिखता हूं डीई कॉस थीटा, जिसके साथ एंगल बनता है उधर कॉस, और इस अक्ष के लंबवत जो घटक होगा वो कितना होगा, डीई साइन थीटा। तो अब हम डायग्राम से हमने क्या देखा कि इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र है डीई, इसको दो घटकों में तोड़ा, DE cos theta DE sine theta. इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र है डीई, उसको घटकों में तोड़ा, DE cos theta DE sine theta. तो इसका जो साइन, जितना साइन थीटा घटक इसका है उतना ही साइन थीटा घटक इसका है, जो परिमाण इसका वही परिमाण इसका है, बट दोनों की दिशा क्या है, अलग अलग है और दोनों एक ही लाइन के अनुदिश है। तो एक ही लाइन के अनुदिश होने का अगर मैं इन दो, अगर मैं वाई अक्ष के अनुदिश नेट जोड़ निकालूं तो इन दोनों का जोड़ क्या होगा, जीरो। तो वाई अक्ष का प्रभाव निरस्त हो जाएगा और केवल एक्स अक्ष में दोनों एक ही दिशा में, तो दो, एक्स अक्ष के दोनों क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। तो यहां से मेरे दिमाग में एक नया कॉन्सेप्ट आया कि क्यों मैं इंटीग्रेशन करूं इतना है, अलग अलग D sine theta D cos theta integration करने की जगह मैं, मैं मैंने देखा कि जिस तरीके से इसके संगत वाई घटक मतलब साइन थीटा वाला घटक कैंसिल हो गया इसके संगत साइन थीटा घटक से, तो जैसे इसके, इसके साइन घटक इसके साइन घटक से क्या हो रहा है, निरस्त हो रहा है, हो रहा नहीं हो रहा। तो यदि मैं इसी तरीके से इस पूरी वलय को जरा से टुकड़ों में तोड़ देता हूँ, मतलब जरा जरा अल्पांश टुकड़ों में, इस पूरी वलय को जरा जरा के इन छोटे छोटे अल्पांश टुकड़ों में तोड़ देता हूँ, तो जैसे इसके साइन घटक इस व्यास के अभिमुख वाले इसके साइन घटक से कैंसिल हो रहा है, उसी प्रकार अगर मैं इस पूरे वलय को जरा से अल्पांशों में तोड़ दूँ तो जैसे इसके, इसका साइन घटक इसके व्यास के अभिमुख, व्यास के मतलब इस व्यास पर दो, दो टुकड़े लिए, ये और ये, तो इस व्यास के इस वाले सिरा, व्यास के इस वाले सिरे से क्या हो गया, इन दोनों का साइन घटक कैंसिल हो गया। तो उसी तरीके से अगर मैं पूरे को जरा से जरा से टुकड़ों में तोड़ दूँ तो इसके संगत टुकड़ा कौन सा बनेगा, जैसे इसके संगत व्यास के अभिमुख टुकड़ा ये वाला बनेगा, तो उसी तरीके से इसका साइन घटक किससे निरस्त हो जाएगा, इसके साइन घटक से, इसका साइन घटक किससे निरस्त हो जाएगा, इसके साइन घटक से। मतलब इस तरीके से व्यास के अभी ऊपर, मैं कह सकता हूं कि ऊपर वाली आधी रिंग के साइन घटक किससे निरस्त हो जाएँगे, नीचे वाली आधी रिंग के साइन घटकों से क्या हो जाएँगे, निरस्त हो जाएँगे। और सभी के, और विद्युत क्षेत्र को हम दो ही घटकों में तोड़ेंगे, या तो अक्ष के अनुदिश और एक अक्ष के लंबवत। तो जो अक्ष के लंबवत वाले घटक है वो क्या हो जाएँगे, वो तो सभी के आपस में क्या हो जाएँगे, निरस्त हो जाएँगे। आधी रिंग के ऊपर वाले आधे रिंग के साइन घटक नीचे वाले आधे रिंग के साइन घटकों से क्या हो जाएँगे, निरस्त हो जाएँगे। और सभी के एक्स घटक कौन सी दिशा में लगेंगे, सभी के एक्स घटक कौन सी दिशा में लगेंगे, अक्ष के अनुदिश लगेंगे। और तो इसका मतलब क्या हो गया कि अक्ष के अनुदिश और सभी की दिशा क्या होगी, एक होगी। तो इन्हें हम क्या करेंगे, आराम से जोड़ देंगे। तो बेटा यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, यहाँ पर मैं क्या बोलूँगा कि यदि हम व्यास के अभिमुख दो अल्पांश लेते हैं तो इन अल्पांशों के कारण उत्पन्न जो विद्युत क्षेत्र डीई, उनको घटकों में वियोजित करने पर हम देखते हैं कि जो साइन घटक है वो परिमाण में समान और दिशा में विपरीत है, जिसके कारण वो आपस में क्या हो जाते हैं, निरस्त हो जाते हैं, जबकि कॉस घटक एक ही दिशा में होने के कारण आपस में जुड़ जाते हैं। यदि इस वलय को हम, इस पूरी वलय को हम जरा जरा से अल्पांशों में विभाजित कर दें, जरा जरा से अल्पांशों में विभाजित कर दे, तो हम क्या देखेंगे कि इन सभी के साइन घटक क्या हो जाएँगे, आपस में निरस्त हो जाएँगे, और सभी के कॉस घटक अक्ष के अनुदिश होने के कारण क्या हो जाएँगे, आपस में जुड़ जाएँगे। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो हमें फाइनली क्या मिलेगा, तो हमें मिलेगा कि जितने भी डीई साइन थीटा घटक है उन सभी का जोड़ क्या होगा, जीरो, और जो यहाँ पे ई नेट होगा, जो नेट विद्युत क्षेत्र होगा अक्ष पर, वो कितना होगा, सभी डीई कॉस थीटा घटकों का जोड़। तो यहाँ पर डीई साइन थीटा इन सभी का जोड़ क्या आएगा, जीरो, और स, और नेट विद्युत क्षेत्र क्या आएगा, summation of DE cos theta. ठीक है, यहाँ पर मैंने समेशन यूज किया है, ठीक है? समेशन इसलिए यूज़ किया क्योंकि मैं अलग अलग टुकड़ों को जोड़ रहा हूँ। तो अलग अलग टुकड़ों को जोड़ने के लिए क्या आता है? समेशन। और अगर अलग अलग टुकड़ों को मिलाने पर क्या हो जाता है? सतत हो जाती तो आप जोड़ सकते हो इंटीग्रेशन। तो यहाँ पर नेट विद्युत क्षेत्र क्या होगा? Summation of DE cos theta. तो बेटा ई नेट लिख लो आप। तो आप यहाँ पे बेशक चाहो तो लिख दो चेंज, क्योंकि आप लिख सकते हो चूँकि रिंग सतत है तो इसलिए चेंज समेशन क्या कर सकते हैं? समे, चेंज समेशन इनटू इंटीग्रेशन। और नहीं करना चाहो तो भी कोई फ़र्क नहीं है, आप डायरेक्ट समेशन के द्वारा कर सकते हो और नहीं तो आप चेंज कर सकते हो। जब मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया तो अक्ष के अनुदिश, तो ई अक्ष, अक्ष पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता क्या आ गई आपकी? Integration of DE cos theta. Clear? तो अब देखो यहाँ पे डीई कितना बेटा आपने निकाला हुआ, कितना आ गया? इंटीग्रेशन ऑफ़ डीई कॉस कितना आ गया? K D Q divide by R square plus X square, ये डी की value into cos theta. Clear? अब देखो चित्र से हम देखते हैं, जैसे ये मान लीजिए ये पॉइंट ए है, ये जरा से अल्पांश को नाम देता हूँ, ये जरा से अल्पांश, ठीक है, दो अल्पांश लिए ए बी और ये जरा से अल्पांश है सी डी, ए बी और सी डी दो अल्पांश है, तो ये आ गया आपका अक्ष पर, ठीक है। अब चित्र से अगर मैं बात करूँ तो चित्र से कॉस थीटा क्या आएगा आपका? कॉस थीटा क्या होता है? आधार बटे कर्ण। आधार कितना आपका ये वाला एक्स, और कर्ण कितना आपका ये वाला, कितना आपका under root R square plus X square. चित्र से कॉस थीटा क्या होता है? आधार बटे कर्ण, आधार कितना आपका एक्स, कर्ण आपका ये है। तो यहाँ से आपका ये कॉस थीटा वैल्यू मैं इस रखूँगा तो क्या आ गया? Integration of K D Q upon R square plus X square into X upon under root R square plus X square. Clear? तो यहाँ से बेटा आपका मैं इधर लिख रहा हूँ, तो यहाँ से ई अक्ष क्या आ गया आपका, तो integration of K D Q into X divide by R square plus X square पूरे की पावर, देखो ये वन है और ये वन बाई टू कितनी हो जाएगी? Three by two. Clear? तो ई अक्ष क्या हो गई आपकी बेटा? अब देखो केवल इसमें बाकी सब चीज नहीं है था, केवल डी क्यू छोड़ के, तो आप सभी को बाहर निकालो K X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू, इसको आपने बाहर निकाले और इंटीग्रेशन क्या लिख दिया? इंटीग्रेशन ऑफ डी क्यू अंदर क्यू। तो अक्ष पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता क्या आ गई? ई अक्ष।
कितने आ गए बेटा? K X divide by R square plus X square की पावर थ्री बाई टू और डी क्यू इंटीग्रेशन कितना होगा? क्यू। तो आप यहाँ से फाइनली कह सकते हो, तो फाइनली आंसर मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। तो फाइनली आपका जो आंसर आया वो क्या गया? ई अक्ष, अक्ष पर जो आपकी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता सॉल्व करने पर वो कितने आई बेटा? K Q X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। तो ये होता है किसके पर? वलय के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इंटीग्रेशन ऑफ डी का मतलब क्या है? पूरी वलय पर कुल आवेश। और पूरी वलय पर कुल आवेश कितना लिया आपने? क्यू। तो इसलिए मैंने डायरेक्ट क्यू का यूज कर दिया। मैंने यहाँ पे लैम्डा वाले टर्म का यूज नहीं किया। अगर आपको लैम्डा वाले टर्म से हम कर सकते हैं और लैम्डा बराबर हमसे पूछा जाए तो क्या हुआ? Q upon two pi R. तो ये क्या है? इस वलय के अक्ष पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। तो बेटा यहाँ तक सभी बच्चे अपना नोट कीजिए कि अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपने कर ली है, तो ये सारा कुछ आप नोट करें अच्छे तरीके से, है ना। नोट कीजिए आप सभी लोग, ठीक है। अक्ष पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता क्या आई आपकी? K Q X divide by R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। नोट करें सब बच्चे इसको। हाँ बेटा, अब इसके बाद देखते हैं हम लोग, ठीक है, ये आपने नोट कर लिया होगा। तो इसे मैं रब कर देता हूं। हाँ बेटा, तो अपना जो वलय है, ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देखा कि अपनी ये वलय है और इस वलय को जब हमने क्यू आवेश दिया है, ठीक है, इसको क्यू आवेश दिया गया और इसकी त्रिज्या कितनी है? आर। तो इस वलय के अक्ष पर एक्स दूरी पर अगर कोई पॉइंट पी है तो इस पॉइंट पी पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो किधर होगी? केवल अक्ष के अनुदिश होगी। अगर हमसे कोई कहे कि अक्ष के वलय के कारण उसके अक्ष पर किसी पॉइंट में विद्युत क्षेत्र केवल किधर होता है? अक्ष के अनुदिश होगा, इस दिशा में होगा। और ई अक्ष की वैल्यू क्या आएगी?
ई अक्ष की वैल्यू कितनी आती है? K Q X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। तो बेटा देखो स्कूलिंग के शायद सिलेबस में तो इतना ही है, ज़्यादा नहीं है, इतना ही मान्य है, ठीक है ना। तो बट हम इस टॉपिक में थोड़ा सा और भी ज़्यादा डिस्कशन कर देते हैं थोड़ा सा, है ना। स्कूलिंग वाले बच्चे तो बेशक यहाँ तक भी कर ले तो भी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। फिर भी मैं इसको और कुछ आगे बढ़ा देता हूँ, आपको पता रहे तो अच्छी बात है, क्योंकि ऐसी ही चीज़ जो मैं अब यहाँ पे बताऊंगा ये सब चीज़ आपकी सेम मैग्नेटिक्स वाले चैप्टर में भी आएगी। और ऐसा जो ये डेरिवेशन आपने किया ना, यही सेम डेरिवेशन आप आगे चल के मैग्नेटिक्स का मतलब चुंबक का एक चैप्टर आएगा मैग्नेटिक्स वाला, तो वहां पर भी आप यही डेरिवेशन सेम करेंगे, केवल वहां पर ई की जगह बी आ जाएगा। वहां पे, यहाँ पर आपने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात की और वहां पर आप चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करेंगे और भी कुछ भी डिफरेंस नहीं होगा, ठीक है। और अब जो मैं आगे की चीज डिस्कस कर रहा हूँ ये सब चीजें यहाँ शायद इसमें इस टॉपिक में तो पता नहीं मुझे, इतना पक्का नहीं है दी दी हुई है नहीं दी हुई, बट उस टॉपिक में जरूर दी हुई है, तो इसलिए आपको ये चीज पता होनी चाहिए। तो हम आगे करते बेटा। तो देखो इसमें इसमें हम केस लेते हैं, केस फर्स्ट, ठीक है। पहला केस क्या है कि अगर मैं इसके केंद्र पर निकालूं, ठीक है, मतलब रिंग के केंद्र पर, रिंग के रिंग मतलब वलय के केंद्र पर, केंद्र के लिए, ठीक है, रिंग के केंद्र पर अगर मैं विद्युत क्षेत्र निकालूं तो रिंग के केंद्र के लिए x की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। और जब मैं x की वैल्यू जीरो करूंगा तो क्या होगा, तो अक्ष तो e की वैल्यू कितनी आएगी, तो e की वैल्यू केंद्र पर कितनी आएगी, जीरो बोलो आएगी नहीं आएगी। और शायद आपको पता हो तो मैंने ये चीज आपको बताई भी थी कहीं पर, ठीक है। तो जब भी हम किसी वस्तु को आवेश देते हैं, अगर आवेश उसके प्रत्येक कोने पर क्या है, एक समान है, किसी मैंने बताया होगा किसी बहुभुज को अगर मैं आवेश देता हूं और आवेश उसके प्रत्येक कोने पर क्या एक समान है, तो उसके केंद्र में विद्युत क्षेत्र क्या हुआ, जीरो। देखो यहाँ पे रिंग के केंद्र में विद्युत क्षेत्र क्या आ गया, जीरो आ गया, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा बेटा, अगर ये आकार, अगर आर की वैल्यू, अगर ये पॉइंट साइज होता, पॉइंट साइज मतलब जब आवेश पॉइंट के समान वस्तु को दिया गया है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है एक्स दूरी पर, K Q upon X square बोलो, होती नहीं होती। अब वही चीज मैं दे रहा हूं कि अगर ये x is very very greater than r, x is very very greater than r का मतलब x, x is very very greater than r का मतलब क्या है कि x की तुलना में r बहुत छोटा, r बहुत छोटा x की तुलना में, तो इसका मतलब पॉइंट साइज हम कह सकते हैं, कैसी साइज, पॉइंट साइज, मतलब जब रिंग का आकार, रिंग कैसी साइज की है, पॉइंट साइज की है, तो पॉइंट साइज, जब रिंग आपकी पॉइंट साइज की हो जाएगी x is very very greater than r, तो बेटा इस केस में क्या होगा, अगर आप इसको हटाओ तो देखो यहाँ पे ई अक्ष क्या आएगा, देखो ई एक्स अब क्या आएगा? तो यहाँ पर क्या होगा? तो जब x is very very greater than r होगा तो r square plus x square का जोड़ लगभग क्या होगा आपका? एक्स स्क्वायर होगा, क्योंकि आर को आर स्क्वायर को हटा देंगे इस तुलना में। जब x is very very greater than r तो बेटा क्या होगा? इसका मतलब जो आपकी रिंग पॉइंट साइज़ की हो जाएगी तो ई एक्स कितना आएगा देखो बेटा तो आप यहाँ पर रखो K Q X divide by r square plus x square के स्थान पे आप क्या लिखोगे? एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर आप लिखोगे क्या आप? एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर की पावर भी कितनी है? थ्री बाई टू तो टू ने टू को मार दिया, क्या रह गया? एक्स की क्यूब। बोलो रही नहीं रही। ठीक है? तो यहाँ पे क्या आएगा? एक्स की क्यूब आएगी। तो यहाँ से ई एक्स कितना आ गया? कितना आ गया ई एक्स? के क्यू अब x ने x को मार दिया, क्या आ गया? के क्यू एक्स स्क्वायर अरे ये तो वही फॉर्मूला आया जो आपने पहले पढ़ा कि पॉइंट साइज़ के कारण x दूरी पर विद्युत क्षेत्र क्या होती है? K Q upon x square देखो वही आ गई। ठीक है? चलो इसमें एक केस और ले लेते हैं कि अगला केस क्या लें? ये ले ले सकते हैं और क्या ले सकते हैं? केस अगला क्या ले सकते हैं? जब r is very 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 greater than x, r is very very greater than x, r की वैल्यू क्या है? X की तुलना में क्या बहुत बड़ी, मतलब रिंग इनफाइनाइट लेंथ की है समझो। जब रिंग इनफाइनाइट लेंथ की एक तरीके से समझो बहुत बड़ी है तो क्या होगा यहाँ पर? तो क्या आ जाएगा? ई एक्स, ये कोई खास डायरेक्शन नहीं है, खास केस नहीं है, तो क्या होगा? के क्यू एक्स अपॉन क्या हो जाएगी? आर की क्यूब आ जाएगी ना यहाँ पे, आर प्लस एक्स स्क्वायर जगह लिख देंगे आर स्क्वायर, आर स्क्वायर पर क्या है थ्री बाई टू, तो आर क्यूब बस। या वो पता होना चाहिए, थोड़ा सा इस पर केस लिख लिया हमने। ठीक है, करो नोट करो ये केस, सारा कुछ नोट करो। ठीक है जी, नोट करो बेटा इन्हें, मैं साफ कर देता हूं। हाँ जी, अब इसमें जो सबसे मेन चीज है वो ये है कि भाई अब हमसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अगर मैं केंद्र से चलना आरंभ करूं, है मैं अपने आप को कहाँ कहाँ पे खड़ा कर लूं, मैं अपने आप को रिंग के केंद्र पे खड़ा करूं और रिंग के केंद्र से खड़ा होकर मैं रिंग के केंद्र पर और मैं और अपने आप को पॉइंट्स के रूप में कन्वर्ट कर लूं, समझो है ना, रिंग के केंद्र पर मैं खड़ा हो गया, अपने आप को पॉइंट के रूप में कन्वर्ट कर लिया और मैं उस पर चलता जाऊं, चलता जाता हूं। ठीक है, तो चलते हो जाऊं तो मेरे से पूछा गया कि आपको क्या महसूस होगा कि जैसे जैसे आप आगे की ओर चल रहे हो तो विद्युत क्षेत्र का मान घट रहा है, बढ़ रहा है या घट के बढ़ के घट रहा है। मतलब इसके ऊपर कमेंट करना मुझे कि अगर मैं आपसे, अगर कोई मेरे से ये कहे कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान अधिकतम कहाँ होगा, यहाँ से लेके मतलब यहाँ से लेके अक्ष तक कहीं पर भी किस वो पॉइंट बताइए जहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान मैक्सिमम होगा। तो अगला क्वेश्चन क्या मेरा इसमें? रिंग के केस में क्या बताना बेटा मुझे? ठीक है, स्कूलिंग तक कंप्लीट है ये सब टॉपिक। अब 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 ये ये टॉपिक अब आगे वाले वहाँ पर डिस्कस होंगे चुंबक वाले पार्ट में, बट कंपटीशन एग्ज़ाम में या यहाँ से हो सकता है आपके स्कूलिंग में क्वेश्चन पूछ जाए, इसको ज़रूरी नहीं है ना, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो मेरा क्वेश्चन क्या है कि बताइए किस पॉइंट पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान अधिकतम होगा। इसमें अक्ष पर किस केंद्र से अक्ष की कितनी दूरी पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान क्या होगा, अधिकतम होगा, ये आपको बताना है। तो आपको क्या बतानी है, ई की मैक्सिमम वैल्यू, ई मैक्सिमम के लिए आपको कंडीशन बतानी है कि ई मैक्सिमम कहाँ पर होगा, ये आपको निकालना है। अब आपको मैंने बताया है कि जब भी हमें मैक्सिमा और मिनिमा निकालना हो तो बेटा किसी चीज का मैक्सिमा और मिनिमा कब होता है, जब उसका डेरिवेटिव शून्य होता है। तो अगर उसका डेरिवेटिव शून्य है, ठीक है, तो वहाँ पर वो चीज या तो मैक्सिमम होगी या मिनिमम होगी। तो अगर मुझे इसके मैक्सिमम निकालना है तो इसका मैक्सिमम किसके अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है, एक्स के अकॉर्डिंग, क्योंकि जैसे जैसे आगे जा रहे हैं एक्स के लिए चेंज हो रही है, तो एक्स के अकॉर्डिंग इसका डीई, ठीक है, इसका डेरिवेटिव क्या अगर ज़ीरो है, जिस जगह ज़ीरो आएगा उस जगह ही क्या होगा, या तो मैक्सिमा होगा और या मिनिमा होगा। तो बेटा मैक्सिमा के लिए हम क्या करेंगे, डीई अपॉन डी एक्स की कैलकुलेशन करेंगे। तो फोर ई मैक्सिमम के लिए डी अपॉन डी एक्स क्या होना चाहिए, ज़ीरो। तो करते हैं बेटा इसका डिफरेंशिएशन करते हैं, ई मैक्सिमा ई का डिफरेंशिएशन करते हैं। तो देखो आपके पास ई कितना है, ठीक है, रिंग के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता फॉर्मूला कितना है, K Q X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। अब इसका डेरिवेटिव करना है, डिफरेंशिएशन करना, करते हैं X D E upon D X. तो बेटा आपने किया होगा इसका डिफरेंशिएशन, ठीक है। जब दो संख्याएँ गुना में होती तो कैसे होता है, देखो K Q D upon D X निकालते हैं, ठीक है, तो जो कांस्टेंट उसको बाहर निकाल लिया, के क्यू तो बाहर निकाल लिया। अब डिफरेंशिएशन करेंगे हम किसका, डी अपॉन डी एक्स निकालेंगे किसका, X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। इसका डिफरेंस करेंगे क्यों, के क्यू तो कांस्टेंट है, तो करते भैया के क्यू। कैसे करते हैं बेटा, जब दो संख्या मान लो गुना मान लीजिए हमने, है, जब दो संख्या गुना में कैसे करते हैं, ये पहला फ़ंक्शन तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, या तो आप वो यूज़ करो डिवाइड मेथड। तो डिवाइड मेथड से कैसे होगा डिफरेंशिएशन, जो ये न्यूमरेटर और ये डेनोमीटर, डेनोमीटर जो आपका ये है हर डेनोमीटर, इसका वर्ग, तो इसका स्क्वायर क्या आएगा, R square plus X square, इसका वर्ग आएगा तो कितना आएगा थ्री, ये आ गई। Denominator as it is, denominator as मतलब R square plus X square की पावर थ्री बाई टू, ये डिफरेंशिएशन आपको आता होगा, ठीक है। नीचे वाली टर्म का कैसे करते हैं बेटा, ये फॉर्मूला होता है न्यूमरेटर अपॉन डेनोमीटर का डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं हम, इधर लिख देता हूं, न्यूमरेटर अपॉन डेनोमीटर का डिफरेंशिएशन मतलब अंश बटे हर का कैसे करते हैं, डेनोमीटर का स्क्वायर, इस नीचे वाले टर्म का वर्ग, नीचे वाली टर्म एज it is, ऊपर वाली का डिफरेंशिएशन माइनस में ऊपर वाली एज it is और नीचे वाली का डिफरेंशिएशन, इस तरीके से करते हैं ना, ये फॉर्मूला होता है। तो वही फॉर्मूला मैं अप्लाई किया, नीचे वाली संख्या का स्क्वायर, तो इसका जब स्क्वायर करूंगा तो कितनी आ गई क्यूब, नीचे वाली संख्या एज it is, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन, ऊपर वाले का मतलब एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा वन माइनस ऊपर वाली एज it is और नीचे वाले का डिफरेंशिएशन, नीचे वाले डिफरेंशिएशन क्या होगा बेटा, अगर मैं इस नीचे वाली संख्या, नीचे वाली संख्या क्या आपकी, नीचे वाली आपकी R square plus X square की पावर थ्री बाई टू, अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करूँ कैसे आएगा, तो जो पावर है वो आगे आ जाएगी, थ्री बाई टू आगे आ जाएगा, और पावर में से क्या कर देंगे वन माइनस करेंगे, R square plus X square में से वन गया तो कितना गया वन बाई टू, फिर आर स्क्वायर का तो जीरो और एक्स स्क्वायर क्या होगा टू एक्स, ये इसका डिफरेंशिएशन हो गया। तो यहां से D E upon D X कितना आ गया के क्यू, देखो भैया इधर, इधर क्या आपका R square plus X square power three by two minus इधर क्या आपका, इधर आपका थ्री बाई टू, टू से two cancel, minus three X square और R square plus X square की पावर वन बाई टू, और यहां पर नीचे क्या आएगा R square plus X square की पावर थ्री, ठीक है। और ये वैल्यू किसके इक्वल रख देनी हमें, ये वैल्यू किसके इक्वल है जीरो के इक्वल, तो इस टर्म को किसके इक्वल रख दिया जीरो के इक्वल। अब देखो बेटा जीरो के इक्वल रखने का मतलब है कि देखो ये चीज जीरो नहीं हो सकती, ये चीज जीरो नहीं हो सकती, ठीक है, क्योंकि जीरो से डिवाइड करेंगे तो not defined term आ जाएगी, तो इसका मतलब ये वाली टर्म क्या होनी चाहिए जीरो, या फिर अभी ऐसे और कर लेते हैं, अभी सॉल्व थोड़ा सा बाद में देख देते हैं। तो D E upon D X कितना आ गया बेटा? अब देखो यहाँ से क्या कॉमन है आपका? K cube R square plus X square की पावर वन बाई टू, ये कॉमन आ गया। और नीचे क्या आपका? Are square plus x square की पावर थ्री। ऊपर क्या रह जाएगा आपका? यहाँ पे वन बाई टू है तो यहाँ पर रह गया आर स्क्वायर प्लस के एक्स स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स स्क्वायर और कुछ नहीं रहा। इक्वल टू क्या लिख दिया इसको? ज़ीरो। इस टर्म को इक्वल टू क्या लिख दिया हमने? ज़ीरो लिख दिया। यहाँ तक देखो बेटा सब कुछ, ठीक है ना? ज़ीरो लिख दिया इसको हमने। हाँ जी, तो ये टर्म आपकी ज़ीरो हो गई। तो अब देखो बेटा, अब यहाँ पर दो कंडीशन, या तो ये एक तो ये पूरी टर्म ज़ीरो हो या एक ये ज़ीरो हो, ठीक है। तो मैं इस वाले को ज़ीरो मान लूँगा यहाँ पर, भाई ये टर्म चलो ये पूरी है, इधर जाके ये पूरी टर्म क्या हो गई? ज़ीरो हो गई। तो जब ये पूरी टर्म इधर जाके क्या हो गई? ज़ीरो, क्योंकि इससे देखो ये वाली टर्म कैंसिल हो जाएगी, तो ये नीचे वाली ज़ीरो नहीं हो सकती। आप सोचें ध्यान से, ये पूरी टर्म ज़ीरो मतलब इधर वाली तो नहीं होगी ज़ीरो, क्योंकि इधर वाली ज़ीरो होगी तो नॉट, क्योंकि यहाँ पर कितनी है? R square plus x square one by two, तो यहाँ पे कितनी है? थ्री, तो ये नीचे कितनी रह गई? R square plus x square power three minus one by two, five by two रह गई ना। तो ये वाली टर्म तो हम ज़ीरो नहीं लिख सकते ना, क्योंकि नीचे वाली टर्म नॉट डिफाइंड हो जाएगी टर्म, तो कौन सी टर्म ज़ीरो होगी? ये वाली टर्म ज़ीरो होनी चाहिए। तो यहाँ से क्या होना चाहिए? तो this implied are square, और वो वाली टर्म कितनी रह गई? ये वाली टर्म कितनी रह गई? R square minus three x square, यहाँ कितना है? प्लस एक्स स्क्वायर, तो यहाँ ये कितनी रह गई? आर स्क्वायर माइनस के two x square equal to zero. तो आर स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया? टू एक्स स्क्वायर, और यहाँ से एक्स स्क्वायर कितना आ गया? आर स्क्वायर बाई टू, और एक्स की वैल्यू क्या आ गई बेटा? Plus minus R by under root two, plus minus R by under root two. तो कोई अगर हमसे पूछे कि किस स्थिति पर विद्युत क्षेत्र का मान मैक्सिमम होगा, तो मैं क्या बोलूँगा? Plus minus R by root two, इस स्थिति पर विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा? मैक्सिमम होगा। ठीक है, कहां पर विद्युत क्षेत्र की वैल्यू मैक्सिमम होगी इस केस में? X equal to plus minus R by root two पर क्या होगी? मैक्सिमम होगी। क्लियर? यहां तक की सभी चीजें बेटा आप नोट करें, देखिए इधर, ठीक है। तो कहां पर मैक्सिमम होगी हमने निकाल लिया है यहां पर कि इस स्थिति पर वैल्यू क्या होगी? मैक्सिमम होगी। ठीक, अगर अब मेरे से कोई कहे कि अब इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, चलो उसका मान निकाल लो, ठीक है ना। ये चीज मैक्सिमम आएगी बेटा इसकी, ठीक है ना। इस चीज पर मैक्सिमम वैल्यू होगी, आप ये कह सकते हो यहां पर। तो अब ये मैक्सिमम जब वैल्यू है, तो चलो जी, अब ये मैक्सिमम वैल्यू हो गई आर बाई रूट टू, ठीक है, यहाँ तक हो गया। तो अब मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, रख दो, ई मैक्सिमा कितना होगा अक्ष पर, तो इस फॉर्मूले में एक्स जगह क्या रख दो आप, आर बाई रूट टू रख दो। जब मैं एक्स जगह आर बाई टू रखूंगा, रूट टू रखूंगा तो ई का मैक्सिमम मान कितना आएगा अक्ष पर, R by root two X जगह divide by R square plus X जगह रख दिया आर बाई रूट टू, मतलब आर स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, पूरी power three by two, clear. तो ई मैक्सिमा, ई मैक्सिमा कितना आ गया आपका, K Q R divide by root two divide में R square plus R three by two R square power three by two. तो ये कितना आ गया कुछ, K Q R divide by root two, और ये, ये कितना हो जाएगा आपका थ्री थ्री की power three by two, three root three R square upon two की power two two root two, कुछ ऐसा आएगा, है ना। तो देखो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो जो ई मैक्सिमा आपका आएगा, मैक्सिमम विद्युत क्षेत्र, वैसे कोई जरूरत नहीं है इतनी की आपको, ये बत, ये मैग्नेटिक्स में यूज होगा। अब ये टॉपिक आ गया तो इसलिए मैं करा रहा हूँ, ठीक है। स्कूलिंग वाले बच्चों के लिए कह रहा हूँ मैं ये चीजें कि जो स्कूलिंग वाले बच्चे हैं वो, ठीक है, आपके इसमें डेरिवेशन दिया, ऐसा नहीं, नहीं दिया, दिया यहाँ तक भी आप कर लो, ये जरूरी, यहाँ तक सफिशियंट आपको, तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैं आपको उस समय बोलूंगा, देखो मैंने आपको पहले बताया था कि आर बाई रूट टू, और ये सेम डेरिवेशन जो यहाँ पे हो रहा है ना, सेम यही डिफरेंशिएशन वहां पर भी होगा मैग्नेटिक्स वाले में, तो आपको इस समझ परेशानी नहीं आएगी बाद में, इसलिए मैंने आपको ये सब चीजें बताई हैं, ठीक है। तो ई मैक्सिमम कितना आया बेटा आपका, ई मैक्सिमम कितना आएगा, देखो इधर यहां से के क्यू अप टू पर आ जाएगा, टू के Q upon three under root three और यहाँ पे आर। तो ये रहेगी क्या, मैक्सिमम विद्युत क्षेत्र, कहां पर, ठीक है, रिंग के अक्ष पर। अगर हमसे कोई कहे कि वलय के अक्ष पर अधिकतम विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा, तो ये होगा बेटा, कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हो तो वो आप देख लेना, ठीक है। इस तरीके से हम क्या निकालेंगे, रिंग के या वलय के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान ज्ञात करेंगे। यहां तक की सभी चीजें आप बेटा अपना नोट कीजिए, ठीक है जी, नोट कर लिया होगा आपने। चलो अब आगे इसमें थोड़ा ग्राफ और देख लेते हैं ना कि वलय के इसके लिए ई वर्सेस एक्स ग्राफ।
चलो ग्राफ देखते हैं हम लोग। तो बेटा अगर मैं इसका ग्राफ बनाऊं, ठीक है, अक्ष वाली लाइन को मैं ओरिजिन मानूं तो ई वर्सेस एक्स ग्राफ, इधर ई है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इधर एक्स है। सेम यही ग्राफ, सेम यही जो मैं यहां पे बना रहा हूं, यही ग्राफ सेम आप मैग्नेटिक्स में पढ़ोगे, चुंबक वाले पार्ट में, वहां पर ये सारी चीजें डिस्कस है। पहले कह रहा हूं मैं स्कूलिंग में ये सभी चीजें वहां पर डिस्कस है, ताकि आपको बाद में परेशानी नहीं आए, इसलिए यहां पर मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं। और कंपटीशन एग्जाम में तो इन सब का डिस्कशन होता ही है, ठीक है। ये आपका ग्राफ के लिए लाइन हो गई, ये आपकी वो ओरिजिन मतलब मूल बिंदु वाली लाइन है, ये वाली है ना, मूल बिंदु ये वाली, ठीक है। अगर मैं, अगर कोई मेरे से यहाँ पे कहे ग्राफ कैसा बनेगा, तो यहाँ से मैंने ये वाई अक्ष और ये मेरा एक्स अक्ष। अब देखो इस वलय के कारण ये थोड़ी विद्युत क्षेत्र केवल इस दिशा में होगा, इधर भी विद्युत क्षेत्र होगा और इधर विद्युत क्षेत्र होगा। अब बेटा एक चीज बताओ, इधर विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगी, ये वाली, और इस जगह विद्युत क्षेत्र दिशा क्या होगी, इधर वाली, ये वाली। इसका मतलब अगर मैं इस वाली को पॉजिटिव मान रहा हूं तो इस वाली को क्या मानूंगा, नेगेटिव। तो इधर विद्युत क्षेत्र पॉजिटिव दिशा में होगा तो इधर क्या होगा, नेगेटिव दिशा में। क्लियर? अगर मैं इसका ग्राफ बनाता हूं तो, और आप देख रहे हो कि कहां पर जाके विद्युत क्षेत्र मैक्सिमम हो रहा है, plus R by root two है, plus R by root two, तो आर बाई रूट टू का मतलब one point point six three के टाइम्स ऑफ are आएगा। तो ये मतलब ये, ये, ये मान लीजिए वो पॉइंट है ना, यहाँ पे क्या R by root two plus R by root two, और दूसरा कहाँ पे मिला minus R by root two, ठीक है, मैक्सिमम वैल्यू। तो इसे करस्पॉन्डिंग मान लीजिए ये वैल्यू क्या आपकी minus R by root two वाली वैल्यू है, इस पे मैक्सिमम है, और उसके बाद तो इसका मतलब यहाँ पे मैक्सिमम, इसका मतलब जैसे जैसे हम आगे की ओर जा रहे होंगे, शुरू में इस दूरी तक विद्युत क्षेत्र का मान बढ़ रहा होगा, फिर इसके बाद विद्युत क्षेत्र का मान घट रहा होगा, बोलो ऐसे होगा ना। तो अगर मैं इसे ग्राफ बनाऊं तो इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग विद्युत क्षेत्र का मान क्या मैक्सिमम है। तो एक्चुअल में जो ग्राफ होगा वो कुछ इस तरह का होगा बेटा। देखो अनंत पे देखो आर एक्स की वैल्यू जीरो लो, एक्स की वैल्यू जीरो पर ई की वैल्यू क्या है जीरो, एक्स की value R by root two पर हमने वैल्यू निकाली, ई क्या है maximum plus minus R by root two पर, और x equal to plus minus infinity पर बोलो ई की वैल्यू क्या आएगी बेटा? इन्फिनिटी पर तो ज़ीरो हो जाएगी ना, इस टर्म नीचे एक्स स्क्वायर ज़ीरो हो जाएगी तो इन्फिनिटी पर क्या हो जाती है? ज़ीरो हो जाएगी। क्लियर? क्योंकि इन्फिनिटी पर होने पर मतलब क्या है? इन्फिनिटी मतलब x is very very greater than R, तो कौन सा फॉर्मूला अप्लाई हुआ? K Q upon x square x infinity की वैल्यू क्या हो जाएगी? ज़ीरो। तो इन्फिनिटी पर ज़ीरो। तो इसका जो ग्राफ आएगा वो कुछ इस तरह, मतलब पहले बढ़ रहा होगा फिर घट रही होगी, घट के अनंत पे जाके ज़ीरो हो जाएगी। तो इसका ग्राफ कुछ इस तरह का आएगा, ये वाले, और ई कैसे माना? पॉजिटिव दिशा में। ऐसे ही अगर मैं इधर बनाऊं इसका ग्राफ तो इसके करस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या होगी? मैक्सिमम कुछ इस तरह का आएगा। ठीक है, तो इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग ये क्या होगी? ई की मैक्सिमम वैल्यू होगी जो हमें अभी मैंने आपको बताया कि जो कुछ आई थी अपनी, और इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग भी क्या होगी? ई की वैल्यू क्या होगी? मैक्सिमम होगी परिमाण में। बट यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पर देखो ये ग्राफ इधर ऊपर इधर ये नीचे क्यों है? क्योंकि ई की दिशा इधर किधर है? ई की दिशा मतलब पॉजिटिव, इस पॉइंट पे ई की दिशा क्या आगे की ओर बाहर की ओर पॉजिटिव, और इस पॉइंट पे ई की दिशा क्या पीछे की ओर नेगेटिव। तो इसलिए मैंने नेगेटिव मतलब इसकी दिशा आगे की ओर, तो इसकी तो इधर दिशा पीछे की ओर, तो इसलिए ये नीचे लिया है। ठीक है, तो ऐसा ग्राफ बनेगा ई वर्सेज एक्स का, और ये लाइन अनंत तक चलती रहेगी, अनंत पे क्या हो जाएगी? ज़ीरो। ऐसे ये चलती रहेगी, अनंत पे आके ज़ीरो। तो इस तरह का ग्राफ होगा बेटा किसका? रिंग के कारण या आवेशित वलय के कारण विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता का ग्राफ होगा वो ये होगा। और कहां पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता ज़ीरो होगी? Plus minus R by root two पर। अब देखो कुछ बच्चे ध्यान रखना, यहां पर जो ढाल है ये ज़ीरो नहीं है। यहां पर कुछ बच्चे क्या करते हैं, इसे ग्राफ को बनाते समय कुछ माइनर मिस्टेक करते हैं, इस तरह से ऐसे लेते हैं, फिर ऐसे लेके ऐसे ऐसे बनाते हैं, ये गलत होगा क्योंकि इस जगह इसका मतलब क्या, ढाल ज़ीरो। अगर देखो एक्स जगह आप ज़ीरो रखो, ये तो ढाल D E upon D X, अगर इसमें एक्स जगह आप ज़ीरो रखोगे तो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, ये ज़ीरो और ये ज़ीरो, तो ये टर्म ज़ीरो नहीं होगी। इस डी अपॉन डी एक्स की कुछ पॉजिटिव वैल्यू होगी, और D E upon D X की पॉजिटिव वैल्यू मतलब ढाल है, ढाल है तो ढाल है, तो इसे यहाँ पर मैंने ढाल दिखाई है इसलिए ना, क्योंकि यहाँ पे स्लोप है, तो इसलिए ये इस चीज का ध्यान रखना। इस तरह का ग्राफ कुछ बच्चे बनाते हैं, ये गलत हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको मान लीजिए चार ऑप्शन आते हैं और ग्राफ दिया हो तो आपको ये वाला ग्राफ सिलेक्ट करना मोस्ट, ठीक है, ये ग्राफ सही है। अगर मान लीजिए ग्राफ चलो ऐसे, अगर ये वाला ग्राफ नहीं दिया हो और ऑप्शन में दिया हो तब आपको ये कंसिडरेबल कर लेना है। बट मैं मेन जो ग्राफ अगर आपके आईआईटी में किसी कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपको ये वाला ग्राफ मानना है, क्योंकि यहाँ पे ढाल ज़ीरो नहीं होगी। क्लियर? तो ये सब चीजें आप नोट करें, इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। और ठीक है, अच्छे तरीके से ये सारी चीजें आप नोट कीजिए, इससे अगला टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you, bye.